बविश्य के सभी अध्यापक साथियों का सरकारी अध्यापक चैनल पर हार दिक स्वागत है दोस्तों मैंने आपको बताया था कि आपको चैनल पर दो सूपर टैट की क्लास दी जाएंगी और एक आपकी रीट की और यूपी टैट की संयुक्त क्लास दी जाएगी अब यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ SuperTet की हम एक class पहले कर चुके है आज हम SuperTet की GK को ले कर चलेंगे ठीक है आप SuperTet का official syllabus देखोगे तो इसमें EVS और SST यानि कि उसमें दिया था पर्यावरण और सामाजिक अध्यन 10 नमबर का दिया था तो वहां से आपके 10 प्रशन आएंगे और यहां पर SuperTet की अच्छी बात यह है कि उसमें वहां पर उसमें कुछ topics दे दिये थे syllabus में कि उन्ही topics को पूछा जाएगा SuperTet में ठीक है तो syllabus के अनुसार उन्ही topics को जो एक-एक करके topics हैं हम सभी को cover कर लेंगे जब आपका SuperTet आएगा तभी तक हमारा SST कम्पलीट भी हो पाएगा और जब नोटिफिकेशन आ जाएगा एक्साम की डेटा जाएगे तो हम केवल प्रेक्टिस करेंगे तो इसलिए आपको SST और EVS पढ़ना बहुत ज़रूरी है टोटल 10 नंबर की है यह 10 नंबर के कुछ topics दिये हैं इसके अलावा GK और Current Affair अलग से दिये है जो कि आपकी 30 नंबर की है तो Current Affair भी GK भी हम कवर करेंगे पहले हम यह EVS और SST के कुछ topics उसने जो syllabus में दिये हैं पहले एके करके इनको कवर कर लेते हैं जिसमें पहला ही topic उसने दिया था प्रतिवी की सरनचना तो प्रतिवी की सरनचना किस तर ऐसे है प्रतिवी कैसे कैसे बनी है क्या उसकी layer है कौन-कौन सी चीजों से मिलकर बनी है वह हम आज discuss कर लेते हैं ऐसे ही हम पूरे course को complete कर लेंगे तो चलिए शुरुवात करते हैं और जितने भी student नहीं है सरकारी अध्यापक चैनल को आपको subscribe कर लेना है और इसके बराबर में जो bell icon बन कियाता है उसको all per set कर लेना है और जिसने अभी तक telegram जोइन नहीं किया है वो telegram जोइन कर लो वहां पर आपकी exam से related जो भी news वगरा होती है सारी हम डाल देते हैं ठीक है चलिए शुरुवात करते हैं प्रतिवी की सर्रचना की बारे में जान लेते हैं प्रतिवी की सर्रचना की अगर बात करें तो किस तरह से बनी है क्या इसका आकार है तो वह सारी चीजों के बारे में चर्चा कर लेते हैं तो सबसे पहले एक एक करके points लिग लीजिएगा जो बोलते हैं प्रतिवी गोलाकार है प्रतिवी चप्टी है तो ना तो चप्टी है ना गोलाकार है वेग्यानिकों ने इसको नाम दिया है लदवच गुलाब यानि कि किसाकार की है Oblate Aspheroid किसाकार की है Oblate Aspheroid लदवच गुलाब लगभग लगभग गुलाकार है कैसी है पूरी गुलाकार नहीं लगभग लगभग और ध्रवों पर थोड़ी सी चप्टी है यह आपको अब लोगे 8850 मीटर हो चुकी है तो वो बढ़ती रहती है आगे बढ़ते हैं दूसरी और निमनतम बिंदु यानि कि पृत्वी का सबसे गहरा इस्थान कौन सा है तो प्रशांत महसागर में है कहां पर है प्रशांत महसागर में कौन सा है मरियाना खाई मरियाना ट्रेंच मरियाना गर्त कोछ भी आप बोल सकते हैं ठीक है समुद्र जिसकी समुद्र इस तरह से जो गहराई है वो 10,911 मीटर है यानि कि लगबग 10 किलोमीटर अंदर तक गहरी है प्रशावी और उपर की उच्छतम मिंदु की बात करें तो इसको तीन भागों में बाता गया है यह जो आप सबसे ऊपर सर्फेस देख रहे है ना काली पत्टी यह जो आप काली पत्टी देख रहे हैं इतने इस्से में केवल इतने इस्से में केवल इतने इस्से में जो आप काली पत्टी देख रहे हैं इसको भूपरपटी बोला जाता है, क्या बोला जाता है, क्रस्ट, पहली परत है ये प्रतिवी की, कौन सी परत है, पहली परत, इसको क्या बोलते है, क्रस्ट यानि की भूपरपटी, दूसरी परत यहां से यहां तक है, यह देख सकते है, मेंटल, जिसको मेंटल बोला गया है यह मैं मार कर रहा हूँ न देखो यहां पर mental यह दूसरी परत है अब दूसरी परत को दो भागों में बाट दिया गया है यह तो आप देख रहे हैं जो मटीले कलर की यह है upper mental और यह जो yellow color में आफ देख रहे है यह है lower mental तो यहां से लेकर यहां तक यह mental है फिर तीसरी परत कौन सी है तीसरी परत है कोर यहां पर जिसको इंगलिस में क्रोड या फिर कोर कुछ भी बोल सकते हैं आप यह है क्रोड यह होगी आपकी तीसरी परत यह होगी आपकी mental दूसरी परत और यह होगी आपकी पहली परत जो सबसे काली वाली परती है चोटी सी पर पहली परत का नाम है भूपरपटी, यह पहली परत है, दूसरी है मध्य, मध्यस्तर की mental और आंतरिक जो परत है, तीसरी वो है क्रोड, तो प्रतिवी के कुल आयतन का 0.5% भूपरपटी का है, आप देख सकते हैं, भूपरपटी में कितना है, 0.5% कितना है, 0.5% है इसके परत है उसको बांटा है, इसी के बारे में और चर्चा करेंगे, एक एक करके इन सभी परतों के बारे में, इनकी विषयस्ताओं के जानेंगे, एक करके ठीक है, चलिए, सबसे पहले यहाँ पर आपको इतना नय जाद रहे लेना है, पहली है क्रस्ट, जिसको भूपरपटी या फिर भूपटल कहते हो, दूसरी है मेंटल, तीसरी है कोर, चलिए, अब एक एक करके इन के बारे में चर्चा कर लेते हैं, अब देखिए, यह आपको स्क्रिंशॉट ले ले लेना है किवल, और इन स्क्रिंशॉट इन तीन पॉइंट्स में मैंने सारी चीजां कवर कर द हैं, महासागर हैं, वो किस पर हैं, भूपरपटी पर ही तो है, अब जो आप परवत, महासागर, महादवीब, यह सारी चीज अम जो रह रह रहे हैं, वो किस पर है, वो भूपरपटी पर पहली पर ही तो है, इसको क्या बोलते है, भूपटल, ठीक है, भूपटल की जो रच भूपरपटी ये दो धातों से मिलकर बनी है silica और aluminium, silica और aluminium और silica और aluminium को ही नाम दे दिया गया है siyaal, तो भूपरपटी is equals to करके लिख लो siyaal, siyaal में si लिख लो silica, al को लिख लो aluminium, है न, siyaal सब्द जो siyaal सब्द दिया गया है इसका प्रयोग सबसे पहले देली ने किया था, तो ये किसी भूगोलिविद का नाम है, देली, ठीक है, तो इनका नाम आपियाद कर लेना, ये जो भूपटल है, पहली परत है, इसकी मोटाई केवल 5-30 km तक है, यानि की परतिवी की उपर सतय से नीचे 30 km तक केवल इतनी मोटी परत है भूपरपटी की, तो सबसे चोटी उपरी परत यही है, मैंने आपको दिखाया था ना, बिल्कुल काला काला थेको, अभी मैं आपको दिखाता हूँ, ये आपको देख रहा है ना, बिल्कुल काला काली परत, पतली एकडम, इसकी मोटाई या पर बताई गई है, कि 5-30 km तक है केवल, पहली प परत में हमारी अवसादी चट्टाने मिलती है, अब चट्टानों का जो टॉपिक है वो अलग है, इसके बाद में आपको चट्टान ही पढ़ाऊंगा, कौन सी परकार की चट्टाने होती है, आगने चट्काने, शेले चट्टाने, अवसादी चट्टाने, चट्टानों के बारे में अगला topic पड़ेंगे, आप इतना याद कर लो कि जो पहली परत होती है, प्रतिवी की भूपरपटी, उसमें अवसादी चट्टाने पाई जाती है, और इसकी जो आंतरिक परत है, वो ग्रेनाइट से बनी होती है, वहाँ पर ग्रेनाइट सबसे जादा पाया जाता ह है, ठीक है, तो ये चीज़ आपको याद रखनी है, पहली परत प्रतिवी की भूपरपटी, इसको सियाल बोलते हैं, यानि कि कौन-कौन से दातु इसमें मिलती है, इसमें अवसादी चट्टाने यहाँ पर मिलती है, और ग्रेनाइट से इसकी आंतरिक परत में आपको ग्र यह जो पर मेंटल और यह लोवर मेंटल, पूरी यह जो मेंटल है, अब इस परत की बारे में चर्चा करेंगे, इस परत की विषयषता क्या है, कि इसकी लग-बग जो मोटाई है वो 2895 km, यानि कि लग-बग आप माल लो 2900 km, 2900 km माल लो 2900 km तक यह मोटाई है इसकी, जैसे ह पहली परत पड़ी थी, पड़ी थी, 5-30 km तक लंबी थी वो, जमीन से 5-30 km तक, लेकिन यह 30 नहीं, 3000 km तक अंदर है, यह जो परत है दूसरी, वो silica और magnesium से बनी है, किस से बनी है, silica और magnesium, चलिए, अब यहाँ पर मैंने आपको बता दी, पहली आपको बोलनी है silica और aluminium, दूस परत है उसमें क्या है silica और magnesium, इस silica और magnesium से बनी है, इसलिए इसको CEMA कहते है, क्या कहते है, CEMA, पहली को क्या बोलते थे, CYAL, दूसरी को क्या बोलते है, CEMA, CEMA यानि की, ऐसा ही मतलब कि silica वही, MA, MA यानि की magnesium, ठीक है, निचली परत में चारिय पदार्थ पाए जाते है, इ जो MENTLE की परत है, सबसे निचली परत, जब ज़ुखे लावा वही से उपर निकल जाता है, जैसे क्या आपको देख सकते है, यह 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 यहlla ही तो है, lower mental लिखाया यह यहां यह यही तो है, तो यहां से पूरा जो अला मुकी का लावा है वह बाहर निकल के यही से जाता है, ये इसकी विशेष्टा है, अब और क्या के इसकी विशेष्टा है, अब आगे क्रोड की बात कर लेते हैं, जो हमारी लास्ट वाली परत है, क्रोड उसकी बात कर लेते हैं, क्रोड वा मेंटल की सीमा लगभग उन्तीस सो किलो मेटर की गेराई पर हैं, अब ये इसकी भी गेर भी हमारे, है ना, तो यह इतनी बड़ी, इतनी इसकी गहराई है, ठीक phải, और क्रोड के अगर भात करें, तो इसकी भी गहराई है, वो उन्तिसोकिलोमीटर है, बाहरी क्रोड, जैसे मैंने आपको बता है, मेंटल, जो दूसरी परत है, वो दो भागों में बाटा है, ऐसे ही क्रोड को भी दो भागों में बाटा है, एक है बाहरी क्रोड, जिसको आउटर कोड कहती है, यह तरल अवस्था में है, जबकि जो आंतरिक क्रोड है, वो ठोस अवस्था में है, इसमें क्या-क्या पाए जाता है, निकल और लोहा, यानि क टाइम वेस्ट नहीं करोगा, मैं आपका 5 मिनट का भी, ठीक है, वही चीज़े पढ़ाओंगा, क्योंकि उल्टी सीधी चीज़े दिमाग में जाती है, तो वह भी वहाँ पर जाकर, जो काम की चीज़ें, उनको भी हम भूल जाती है, चलिए, मैं तीसरी परत की बात कर रहा जिसका नाम है क्रोड, और वो निकल और लोहा से बनी है, और जिसमें लोहा की जो मात्रा है, वो 80% है, इसकी जो परदानता है, इसलिए इस परत का नाम है निफे, पहली परत का नाम था, भूपरपटी जिसको बोलायाता था, सेल, दूसरी परत का नाम था, मैंटल जिसको तीसरी परत कर नाम है, क्रोड निफे, इसमें निफे यानि की एनाई और फे यानि की एनल और लोहा. आपको ये सरचना समझ में आई की नहीं आई है. यहाँ पर मैंने आपके लिए छोटा सा लेक्षर रख था. झाँ हना, पीले लेक्चार मतलब ऐना जाहीए कहां, जो मैं सम्झाना चाही выглядит हो वह आपके आना चाही है, अरके 1 गंटाँ पड़ो, जाए 2 मिनिट Falke, रहें लेकिन जो भी आपको बढ़ाये जाया न तो वह आपकी समझ में आ झाइने चाही है आपको इसमें से 3 चीज़आ याद करनी है, पहली इन परतों के नाम, वुपरपटी, मेंटल, क्रोड, इनके नाम उपनाम, यानि कि कौन सी धातूद में पाई जाती है, सिलिका, अलुमिनियम, तो सेल, सीमा, यानि कि सिलिका और मैंगनीसियम, निकल और यानि कि निफे, इसके नाम, ये सारी चीज़ें आपको याद करनी है, ठीक है, तो ये है दोस्तो, प्रिथिवी की सरनचना की बारे में, यानि कि आंतरिक सरनचना की बारे में, अब प्रिथिवी की सरनचना तो बहुत बड़ी है, इसमें चट्टाने भी पाई जाते हैं, इसमें परवत भी पाई जाते हैं, बहुत सारी चीज़ हैं, तो इनके बारे में एक के करके अलग अलग टॉपिक में हम पढ़ेंगे, ठीक है, ये आपका SuperTet GK का पहला लेक्चर था, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको इतना ही धन्यवाद.